इस video में हम जानेंगे कि bullish engulfing pattern का फॉर्मेशन कैसे होती है और इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है। फिर real chart में bullish engulfing pattern के एग्जाम्पल को देखेंगे और कौन से सिनेरियो में उसे ट्रेड करनी चाहिए और कौन से सिनेरियो में अवॉइड करनी चाहिए उसे भी समझेंगे। और फिर इस candlestick pattern की accuracy को जानेंगे और लास्ट में कुछ की पॉइंट्स को देखेंगे जिससे इस पैटर्न की accuracy को आप और इंक्रीज कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इस candlestick pattern का फॉर्मेशन कैसे होती है। प्राइस इस लेवल पर ओपन होती है और इस लेवल पर सेलर्स एग्रेसिवली सेलिंग करते हैं और प्राइस को पुश करके नीचे ले जाते हैं और यहाँ पर कैंडल को क्लोज करता है। मगर सेकंड कैंडल थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है और इस लेवल पर बायर्स एक्टिवली बाइंग करना स्टार्ट कर देता है और प्राइस को पुश करके फर्स्ट कैंडल के ओपनिंग से ऊपर क्लोज करता है और फर्स्ट कैंडल को कंप्लीटली एंगल्फ कर लेता है, जो इंडिकेट करता है कि बाइंग प्रेशर ज्यादा है और बायर्स प्राइस को ऊपर ले जाने में इंटरेस्टेड है। इस कैंडल को तभी वैलिड माना जाएगा जब फर्स्ट कैंडल के कंप्लीट बॉडी को सेकंड कैंडल एंगल्फ कर लेती है। आप फर्स्ट कैंडल के विक को इग्नोर कर सकते हैं। एक डाउन ट्रेंड के लोअर लेवल पर नियरेस्ट सपोर्ट एरिया के पास जब भी bullish engulfing pattern का फॉर्मेशन होती है तो इंडिकेट करती है कि यहाँ पर सेलर्स अपना कंट्रोल खो चुके हैं और बायर्स प्राइस को नीचे ले जाने नहीं दे रहा है और प्राइस को ऊपर ले जाने में इंटरेस्टेड है। और फिर आपको एक ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिलती है। जब भी कोई कैंडल इस बुलिश कैंडल के हाई को ब्रेक करता है तो आप एक लॉन्ग ट्रेड में एंटर कर सकते हैं और आपका स्टॉप लॉस इस सपोर्ट एरिया के नीचे होनी चाहिए। चलिए इस candlestick pattern को एक एग्जांपल से समझते हैं। ये बैंक निफ्टी का 26 जून का 5 मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है। यहाँ पर मार्केट 52,663 पर ओपन होती है और ओपन होते ही सेलर्स डोमिनेंट होने की वजह से सेलिंग प्रेशर ज्यादा होती है और सेलर्स प्राइस को पुश करके नीचे की ओर ले जाते हैं। मगर इस लेवल पर प्रीवियस डे के सपोर्ट होने की वजह से सेलर्स प्राइस को और नीचे नहीं ले जा पाते हैं। प्राइस सपोर्ट एरिया पर होने की वजह से नेक्स्ट कैंडल में बायर्स प्राइस को पुश करके ऊपर ले जाने की कोशिश करते हैं और एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनाती है। और अगर आप यहाँ पर ध्यान देंगे तो ये एक bullish engulfing candlestick pattern है। यहाँ पर सपोर्ट एरिया पर एक bullish engulfing candlestick pattern का फॉर्मेशन हुआ है। यहाँ पर आपको क्या लगता है, क्या मार्केट यहाँ से रिवर्स करेगा या डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा? video को एक मिनट के लिए पॉज करके एक मिनट तक इस चार्ट को एनालाइज करिए और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है। अगर आप यहाँ पर ध्यान देंगे तो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन की रेसिस्टेंस है जिसकी वजह से bullish engulfing pattern का फॉर्मेशन के बाद भी बायर्स प्राइस को ऊपर ले जाने में फेल हो जाते हैं और फिर सेलर्स प्राइस को पुश करके इस सपोर्ट एरिया पर ले जाते हैं और प्राइस को मल्टीपल टाइम नीचे ले जाने की कोशिश करते हैं मगर फेल हो जाते हैं और छोटे छोटे विक बनाते हैं। यहाँ पर सेलर्स अपना मोमेंटम खो चुके हैं और इस सपोर्ट एरिया को ब्रेक करके नीचे ले जाने में फेल हो रहे हैं। अगले ही कैंडल में बायर्स एग्रेसिवली बाइंग करना स्टार्ट कर देते हैं और इस ट्रेंड लाइन रेसिस्टेंस को ब्रेक करके इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज करता है। यहाँ पर अगर आप ध्यान देंगे तो सपोर्ट एरिया पर एक और bullish engulfing pattern का फॉर्मेशन हुआ है, मगर इस बार इस ट्रेंड लाइन रेसिस्टेंस को ब्रेक करके इसके ऊपर क्लोज किया है, जो इंडिकेट करता है कि यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल होने की पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा है और फिर यहाँ से मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग बुलिश रिवर्सल देखने को मिलती है।
जब भी कोई कैंडल इस बुलिश कैंडल के हाई को ब्रेक करता है तो आप एक लॉन्ग ट्रेड में एंट्री कर सकते हैं और आपका स्टॉप लॉस इस सपोर्ट एरिया के नीचे होनी चाहिए। आपको हमेशा ट्रेड लेने से पहले मार्केट के हर एक पहलू को देखना चाहिए, तब जाकर आपको ट्रेड में एंट्री करनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पर पहले भी एक bullish engulfing candle का फॉर्मेशन हुआ है, मगर हम इस कैंडल पर ट्रेड नहीं ले सकते हैं क्योंकि इस कैंडल के जस्ट ऊपर एक ट्रेंड लाइन रेसिस्टेंस है और पॉसिबिलिटीज है कि मार्केट इस ट्रेंड लाइन का रेसिस्टेंस लेकर फिर नीचे की ओर मूव करे। चलिए अब जानते हैं कि इस candlestick pattern का accuracy कितनी है। एज पर थॉमस बुलकोस्की, जब भी ये candlestick pattern एक डाउन ट्रेंड के एंड में फॉर्म होती है तो इसकी accuracy 63% होती है, यानी कि अगर ये candlestick एक डाउन ट्रेंड में 100 बार फॉर्म होती है तो उसमें से 63 बार बुलिश रिवर्सल होती है। जब भी ये candlestick pattern एक अप ट्रेंड में फॉर्म होती है तो एक बुलिश कंटिन्यूएशन सिग्नल होती है और बुलिश ट्रेंड में इस candlestick की accuracy 62% होती है, यानी कि 100 में से 62 बार ट्रेंड को कंटिन्यू करता है। चलिए अब bullish engulfing pattern के कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स को देखते हैं जिससे आप इस पैटर्न की accuracy को और बढ़ा सकते हैं। फर्स्ट, अगर इस पैटर्न में बुलिश कैंडल मल्टीपल कैंडल्स को इंगल्फ करती है तो रिवर्सल की पॉसिबिलिटीज और बढ़ जाती है। सेकंड, जब भी आप इस पैटर्न को ट्रेड करते हैं तो आपको हमेशा ध्यान देना है कि बुलिश कैंडल जितनी बड़ी होगी रिवर्सल के चांसेस उतनी ज्यादा होगी। थर्ड, आपको हमेशा इस पैटर्न को चॉपी मार्केट में ट्रेड अवॉइड करनी चाहिए क्योंकि चॉपी मार्केट में इस कैंडल की इफेक्टिवनेस कम हो जाती है और बहुत सारे फॉल्स सिग्नल मिलती है। फोर, आपको हमेशा इस candlestick pattern को इंपॉर्टेंट लेवल के साथ ही ट्रेड करनी चाहिए जैसे कि सपोर्ट और ट्रेंड लाइन एक्सेट्रा। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।